देखिए राइट नव में नोर्ड सिटी पॉलिस नेशन पर है ये कल रात में जो है राममंदिर सरकल के उपर जो है जो फरता बास से तीन बाइल लेकर आ रहे थे एक टाटा इस में वो गाड़ी को सीज किया गया है और जनवरों को भी सीज किया गया है ये बताया जा रहा है मैं पॉलिस टेशन आने के बाद के इट इस नोट पॉलिस इसमें इन्वाल नहीं था इसको वेटरनेरी हॉस्पेटल के डॉक्टर्स ने जो है गाली रोका और गाली रोकर यह जो है हमारे कास लाके केस किया है सबसे पहले मैं यह बता दू यह सबसे बड़ा ब्लंड रहे वे जन्वार को वो लेके जो जन्वार आ रहे थे सिटी में रामंदिर सर्कल के पास रोका जाए अब यह बड़ा एक शौकिंग सा है मैं भी वेटरनरी डेप्टी डिरेक्टर को वेटरनरी के तकरीबन ऑफिसर्स को बात किया और पॉलिस ऑफिसर्स को बात किया उनका यह बोल ही मतलब यह है कि यह फाए के साथ यह जुड़ेवे बात जो भी है इनको ट्रास्पोर्टेशन करने के लिए कोई ट्रांस्पोर्टेशन परमिट का जरुर्रत नहीं है यह क्लियर हाइप का डेयरेक्शन है मतलब क्या हाई कोट जो अलाबाद हाई कोट बुर रही हो कि इंडिया के बाहर है चाहिए गुलवरगा डीसी का ओर्डर है या जिस किसी डिपार्टमेंट का ओर्डर है यह ट्रांस्पोर्टेशन रिसिप्ट के ग्राउंड पे रोकना यह टोटली इलीगल है क्यांकि खानून दो नहीं है इंडिया में खानून सब जगा एक ही चलता है जब हाई कोट का डिरेक्शन है तो यह जन्वरों को पकड़ के जिस तरीके से पोलिस डिपार्टमेंट हो या वेटरनेरी डिपार्टमेंट लेके गए हैं यह इलीगल है हम इनको करनाटा का प्रां अबने धरना करेंगे और रहा सवाल जिस तरीके से अभी दो चार दिन से जो हल्चल चली है गौरक्षा के नाम पर यह सबसे पहले नांसेंस बंद करना चाहिए जो गौरक्षा की बात कर रहे हैं इस देश में सबसे बड़ी गौभक्षक जो बैटी है वह संट्रल गवर्म मेंद बीजेपी गौवर्मемंट है जो साला ना सjut टलब करोड का बीफ एक्षपोट कर रही है अगर यह गौरक्षक ह्था एक्षक है तो सबसे पहले यह बीजेपी गौवर्मेंट के खिलाफ धरना करके बीजेपी गौवर्मेंट से जो बीफ एक्सपट तरीया सिको रोके ये गौरक्षा के नाम पे क्रिमिनल लाक्ष करना बंद करें खुद मोदी जी नहीं कहा है याद रख लें सारे गौरकषक दिन के क्रिमिनल रात में गौरकषक बंद के फिरते हैं तो मतलब को मोदी जी भी नहीं कहा है क्लियर कट गौरक्षा के नाम पर यह क्रिमिनल लाक्ष कर रहे हैं यह सारे क्रिमिनल्स हैं अगर इसको जिस तरीखे से हैंडल करना है पॉलिस हैंडल नहीं करती है तो करनाटा का प्रांत रहिट संग फिर गुलबरगा डिस्टिक में इसको बड़ा मुमेंट लेके खड़ा रहेंगे हम वो चाहे कोई स्वामी खड़ा रहे जो भी कहें शंकराचारिये शंकराचारिये का कहना है कि इस देश में सबसे बड़ा बीफ एक्सपोर्टर बीफ खाने वाली कोई सरकार बइटी है तो बीजेपी सरकार है यह न्यूज मीडिया में उठाके देखें साथ जो इशू के लिए इंवर्सेटी पोली स्टेशन पर खड़े हैं यह जो तीन केटल जो सीज किये गए हैं जो गाड़ी के साथ किये गए हैं वो गाड़ी और यह तीन केटल इमीडियेट रेलीज होना चाहिए बिकाज देरिस क्लियर डिरेक्शन फ्रम हाई कोट अफ अलावाद नो पर्मिट रिक्वाइट वर ट्रांस्पोर्टेशन ऑफ काव एंडिस प्रोगिनी मतलब चाहे वो गाय है गाव के साथ वंस के जुड़े वे जो भी जनवर है उनके ट्रांस्पोर्टेशन के लिए इस डिपार्टमेंट बीड वेटरनरी डिपार्टमेंट यह आक्ट यह लोग रोके नहीं तो करनाटा का प्रात्राइच संग फिर यहां से हम कल से ही बड़ा धरना स्टार्ट करेंगे थैंक यू